हेलो दोस्तों, welcome to vortex story. तो आज देखो, आज मैं एक ऐसी स्टोरी बताऊंगा जिसके बारे में आप अपने डेली लाइफ में उस चीज के साथ अनुभव भी करते हो। हाँ, मैं बात कर रहा हूँ पापड़ की। आपने पापड़ बहुत खाए होंगे और पापड़ बेले भी बहुत होंगे। सो, आज मैं एक ऐसी स्टोरी आपके लिए लाया हूँ जिसका नाम है lijjat papad. ये lijjat papad एक ऐसी स्टोरी है जो सात महिलाओं ने एक जगह उन्नीस सौ उनसठ के अंदर केवल और केवल अस्सी रुपए के साथ अपने कारोबार की शुरुआत की। तो आइए जान लेते हैं इसकी पूरी कंप्लीट case study. तो बने रहिए मेरे साथ लास्ट तक, और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखो, सबसे पहले ये कंपनी जो है वो फाउंड हुई थी पंद्रह मार्च उन्नीस सौ उनसठ को Girgaum मुंबई के अंदर। इसका हेडक्वार्टर भी अभी मुंबई में है। एक्चुअली कहा जाता है कि इस lijjat papad के अंदर इन्होंने अभी तक पचास हजार से ज़्यादा लोगों को नौकरियां दी है, यानी रोजगार दिया है। और इसके अंदर केवल और केवल मह, वो महिलाएं इंक्लूडेड है या वो महिलाओं को रोजगार दिया है जो अपने घर पे या अपने घर से अपना घर का जितना भी कार्य है उसको एक बार कर लिया, उसके बाद जो खाली समय बच जाता है उसके अंदर वो अपनी कमाई का जरिया बना सकती है। इस तरीके से उसका business model बनाया गया है। वो सात महिलाएं थी जिन्होंने उन्नीस सौ उनसठ में lijjat papad कंपनी की शुरुआत की। पापड़ का चुनाव इसलिए किया गया क्योंकि पापड़ जो है एक तो बेसिक नीड्स की कैटेगरी के अंदर आता है, और साथ साथ में पापड़ देखो उनके पास सिर्फ एक हुनर था पापड़ बनाने का, क्योंकि वो गुजराती महिलाएं थी। तो पापड़ को इस तरीके से प्रेजेंट किया और इसको एक सक्सेसफुल business में कन्वर्ट किया उन्होंने। अब सबसे बड़ी समस्या किसी भी business के अंदर आती ही आती है, तो उनके साथ भी एक समस्या है कि पैसे की कमी आती आई थी उस समय। तो उनके पास पैसे की कमी थी, तो इस स्थिति में उन्होंने एक सामाजिक कार्यकर्ता और जिनका नाम था छगनलाल कमरसी पारेख, उनसे उन्होंने अस्सी रुपए उधार लिए और इस रकम से पापड़ को एक उद्योग के या business में कन्वर्ट किया। देखो, जो अस्सी रुपए थे उसका क्या किया उन्होंने, अस्सी रुपए से उन सारी सामग्री को खरीदा और एक उद्योग में बदलने की पूरी की पूरी तैयारी की। हुनर और अपनी जो खुद की मेहनत थी उसके दम पर काम चलता चल निकला और कंपनी पूरी की पूरी खड़ी हो गई। तो सबसे पहले देखो, पहले दिन उन्हें पचास पैसे की प्रॉफिट हुआ और अगले दिन उन्होंने एक रुपए का प्रॉफिट गेन किया। यानी उन्हें ऐसा लगा कि हमें हर बार प्रॉफिट मिल रहा है, तो उसको एक business में कन्वर्ट करते रहे करते रहे। देखो, उन्नीस सौ उनसठ को मशहूर मार्केट भुलेश्वर, जो कि मुंबई के एक मशहूर मार्केट में है, इस ब्रांड के पापड़ बेचे जाने लगे। और उस वक्त ये महिलाएं जो है वो दो ब्रांड के पापड़ बनाती थी, एक सस्ते और एक महंगे पापड़। ठीक है, उन दोनों को उस मार्केट में प्रेजेंट किया गया। लेकिन जो छगनलाल पारेख उर्फ छगन बप्पा ने इन महिलाओं को सलाह दी कि अपनी जो गुणवत्ता से समझौता कभी भी ना करे, मतलब उनकी जो क्वालिटी है उनमें कभी भी ऐसा ना हो कि हम उससे समझौता कर रहे हैं। हम एक तो अच्छा अच्छे मतलब ब्रांड का पापड़ बना रहे हैं, एक घटिया ब्रांड का। उन्हें सलाह दी गई कि आप क्वालिटी जो है वो, वो अच्छी रखो। इन महिलाओं ने उनकी बात मानते हुए केवल और केवल गुणवत्ता पर फोकस किया और ऐसे अच्छे और उच्च गुणवत्ता वाले पापड़ बनाने तैयार करने लगे। Lijjat ने सहकारी तौर पर विस्तार करना शुरू किया और देखते ही देखते इस business में पच्चीस लड़कियां काम करने लगी। अब कुछ महिलाएं जो थी ना, जो मतलब उन्हें उनकी जो संख्या में उन, उनके एम्प्लॉयज की संख्या में बढ़ोतरी हुई, तब कुछ महिलाओं ने अपने साथ पापड़ बनाने की जो है सामग्री जैसे कि जर्सी, बर्तन, स्टोव आदि का सामान भी अपने साथ ही लाती थी, जिससे क्या हुआ कि काफ़ी आर्थिक मदद भी होने लगी। पहले साल में इनकी आर्थ जो फाइनेंशियल ईयर की जो सेल्स थी वो हुई थी छः हजार एक सौ छियानवे रुपये की। अब देखो टूटे हुए जो पापड़ थे ना, वो उन्होंने जैसे कोई पापड़ बनाते बनाते टूट भी जाता था तो उनका क्या किया, उसका अपने पड़ोस में फ्री में बांट दिए। शुरुआत के एक साल में तो महिलाओं को बारिश के मौसम की बहुत ज़्यादा ऐसी परेशानी भुगतनी पड़ी और जिससे क्या हुआ उनका जो business था वो ठप हो गया, क्योंकि बारिश के मौसम में जो है पापड़ वो कभी सूखते नहीं है क्योंकि धूप निकलती नहीं है। तो अगले साल उन्होंने इसका इलाज भी ढूंढ निकाला। उन्होंने एक खटिया और एक स्टोव खरीद लिया और अब इन पापड़ों को खटियाओं पर सुखाया जाता था। इधर उनके नीचे स्टोव की आग जो है वो जला दी जाती थी, जिससे बारिश के मौसम में भी उनका जो काम है या जो उनका business है वो ठप ना हो। इस ग्रुप ने माउथ पब्लिसिटी और अखबारों में अपने आर्टिकल के जरिए खूब नाम कमाया। इस पब्लिसिटी या इस मार्केटिंग को उनको काफ़ी फायदा हुआ इस मार्केटिंग से, और कई औरतों ने इस business के साथ साथ जुड़ती गई। दूसरे साल में इस ग्रुप में सौ से डेढ़ सौ महिलाएं जुड़ गई थी। तीसरे साल में तीन सौ के पार पहुंच चुकी थी। धीरे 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 इनका कारोबार जो है वो फैलने लगा और इसकी स्थापना करने वाली वो सात औरतों की छत कम पड़ गई, इसलिए उन्होंने अपने सदस्यों को घर घर या घर पर ले जाकर पापड़ बनाने की सलाह दी। इसीलिए इसका जो business model भी इसी बेस पे आधारित है, मतलब अपने घर से ही पापड़ तैयार करो। पापड़ बनाने के साथ उन्हें वापस तोला जाता था और फिर पैक किया जाता था। उन्नीस सौ बासठ के अंदर देखो ग्रुप ने अपने पापड़ का नामकरण किया और lijjat papad रखा। और एक गुजराती शब्द एक्चुअली लिज्जत का मतलब होता है स्वादिष्ट या जो टेस्टी हो। lijjat papad लिज्जत ग्रुप के प्रत्येक सदस्य को बहन संबोधित किया जाता है और इस ग्रुप के अंदर हर एक औरत हर एक औरत एक ओनर की तरह ट्रीट की जाती है। मतलब कोई भी इसके अंदर स्पेसिफिक कोई बड़ा आदमी नहीं है या कोई बड़े ओहदे पे नहीं है, वो सारी की सारी ओनर्स कहलाती है। इसी के साथ उन्होंने इतने बड़े ब्रांड की स्थापना की और जिसको अनेक अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय स्तर पे जो है पुरस्कार से भी नवाजा गया इस कंपनी को। इसका नामकरण की एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है, वो सुनना चाहोगे तो जुड़े रहिए हमारे लास्ट तक। इसके नामकरण के लिए एक कंटेस्ट रखा गया था और लिज्जत नाम देने वाली धीरज बैन रूपारेल इस कॉन्टेस्ट में विजयी हुई थी। उनके लिए उन्हें पांच रुपए का पुरस्कार मिला था। कितने रुपए का? पांच रुपए का। और इस ऑर्गेनाइजेशन का नाम श्री महिला गृह उद्योग lijjat papad रखा गया। उन्नीस सौ बासठ तिरसठ में इस ग्रुप की जो एनुअल जो आय थी यानी जो रिवेन्यू था वो हुई एक लाख बयासी हजार। ठीक है, उस समय मतलब उन्नीस सौ बासठ और तिरसठ के जो फाइनेंशियल ईयर में उन्हें एक लाख बयासी हजार की जो एक्चुअल रिवेन्यू जनरेट हुआ उनका। जुलाई उन्नीस सौ सड़सठ को लिज्जत को सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट अठारह सौ साठ के तहत रजिस्टर किया गया और इसी साल Khadi development and village industries commission के अध्यक्ष देवरधर में खुद लिज्जत का इंस्पेक्शन किया और आठ लाख की पूंजी का निवेश किया। मतलब उस टाइम भी उन्होंने क्या किया, आठ लाख रुपए का उसकी कंपनी में इन्वेस्ट किया और धीरे धीरे देखते देखते उनकी कंपनी जो है वो बढ़ती गई और सफलता के कदम चूमती रही। यदि आपको ये वीडियो या इसके अलावा भी इसके अंदर कुछ और जानना है तो कमेंट कीजिए और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए अपने फ्रेंड्स के साथ, क्योंकि इसकी case study इतनी ज़्यादा अच्छी है, इंटरेस्टिंग भी है, जो आपको पसंद भी आएगी।